हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टो एडू ओनलाइन, मैसेलफ दीपक कुमारवाथ और टोड़े इन दिस वीडियो वी आर गोई टो लर्न हाव टो बेरिफाई प्रोपर्टीज ओफ एडिशन ओफ रेशनल नंबर्स आज हम सीखेंगे जो हमने लास्ट वीडियो में प्रोपर्टीज ओफ रेशनल नंबर्स ओवर एडिशन हमने सीखी थी उन्हें हम बैरिफाई कैसे कर सकते हैं यह है आज हम इस वीडियो में सीखेंगे properties को किस तरह से verify करते हैं यहाँ मैं आपको एक problem के उपर apply करने के बाद बताऊंगा इसी तरह से आप बाकी problems को भी solve कर सकते हैं तो ध्यान से सीखना है क्या steps हम apply करते हैं ताकि आप बाकी problems को आसानी से solve कर पाएं मैंने आपके लिए यहाँ question number 4 का second part लिया है आपके exercise 1C से इसमें क्या करना है आपको यह property आपको यह दी गई है minus 7 upon 11 plus 2 upon minus 5 plus minus 13 upon 22 is equal to minus 7 upon 11 plus 2 upon minus 5 plus minus 13 upon 22 यह कौन सी property है यह associated property हमने जो पढ़ी थी वह है यहाँ हमें इसको verify करना है अब इसमें verify हम कैसे करते हैं ध्यान से सुनेंगे आपको यहाँ पर देखेंगे एक equation दी गई इस equation में आपकी दो side है आपके left hand side में है आपके left hand की तरफ जो होती है उसे left hand side कहते है जो right hand side की तरफ होती है उसे हम right hand side कहते है तो left hand side और right hand side दोनों को हम अलग-अलग solve करेंगे और उसकी value find करेंगे पहले left hand side को solve करेंगे फिर right hand side को solve करेंगे और फिर हम देखेंगे क्या दोनों की values हमने जो solve करने के बाद आई क्या वो same है अगर वह same होती है तब यह property verify हो जाएगी और अगर same नहीं होती है तब यह property verify नहीं होगी तो आईए चलते हैं लेते हैं इसकी left hand side left hand side में आपको दिया है minus 7 upon 11 plus 2 upon minus 5 plus minus 13 upon 22 अब हमें इसको solve करना है तो देखें इसमें हमने board mask का इस्तमाल करेंगे board mask कहता है पहले आपको bracket को solve करना है bracket यहाँ पर लगा हुआ है तो पहले हम इन दोनों rational number पर यह जो हमारा operator है plus का इसको apply करेंगे उसके बाद हम इस number को add करेंगे तो यहाँ भी आप देखेंगे कि यह जो आपको number दिया गया है इसमें denominator आपका negative है तो हमने addition of rational number में सीखा था कि अगर आपका denominator negative होता है तो पहले हमें उसे positive करना होता है तो इसको पहले हम positive करेंगे positive कैसे करते हैं हम इसको minus 1 से numerator और denominator में multiply कर लेंगे तो आपका यह जो numerator है वो आप negative हो जाएगा denominator आपका positive हो जाएगा अब यहाँ पर देखेंगे आप 2 rational number की हमें addition करनी है यह हमने पहले वीडियो में सीख चुके हैं कैसे हम addition कर सकते हैं दो case हमने सीख थे जब हमारे denominator different होते हैं और हमारे denominator same होते है तो यहाँ पर हमारे denominator different है तो हम the second case है हमारा यह यहाँ पर हम कैसे solve करेंगे shortcut mark का ext効ст करेंगे denominator का हम LCM लेंगे 11 ए 5 का LCM लेंगे 11 और 5 के GCM लेंगे तो हमारे 55 55 अब जो हमारा पहला रेशनल लंबर था उसके डैनोमिनेटर से उसका डैनोमिनेटर क्या था हमारा 11 11 से LCM को डिवाइड करेंगे 55 को 5 टाइम जाएगा तो जो नुम्रेटर था माइनस 7 उसकी मल्टिप्लाई की हमने 5 से सेकिंड रेशनल लंबर का नुम्रेटर हमारा माइनस 2 था और उसका डैनोमिनेटर 5 था 5 से हमने LCM को डिवाइड करेंगे 11 टाइम जाएगा 11 तो हम माइनस 2 की मल्टिप्लाई 11 से करेंगे और यह भी मैनस 13 अपुर 22 आपका ऐसे ही रहेगा, अब देखेंगे यहां यहांभी आपको Board Mass fulike करना है पहले Board Mass कցहता है Multiply करेंगे, तो पहले हम इन दोहां जहां Multiply है वहाँ Multiply को अपरेट करेंगे तो 7-7 की 5 से multiply करेंगे minus 35 आएगा और minus 2 की 11 से multiply करेंगे आपको minus 22 मिलेगा minus 7 की multiply 5 से करेंगे minus 35 आएगा की और minus 2 की multiply 11 से करेंगे minus 22 आएगा और याभी minus 13 upon 22 अभी हम ऐसे ही रखेंगे चुकिए अभी हम पहले bracket को solve कर रहे हैं अब देखेंगे आप यहां दोनो निगेटिव इंटीजर हैं तो दोनो एड हो जाएंगे एड होने के बाद आपको मिलेगा माइनस 57 अपोन 55 प्लस यह माइनस 13 अपोन 22 अभी आपका ऐसे ही रहेगा अब देखेंगे आप फिर से दो रेशनल लंबर हैं दोनों को फिर से एड करना है जो प्रोसेस हमने ब्रैकिट के अंदर इस्तमाल की थी वही आपको यहां अप्लाई करनी है दोनों डैनोमेटर का आप LCM लेंगे 110 आएगा अब माइनस 57 पहला नुमरेटर है यह ऐसे ही रहेगा आपका डैनोमेटर 55 से आप LCM को डिवाइड करेंगे 110 को टू टाइम जाएगा तो आप इसकी 2 से मल्टिप्लाई करेंगे प्लस है तो प्लस यहां ऐसे ही रखेंगे माइनस 13 ब्रैकिट में रख लेंगे निगेटिव इंटीजर है इसकी मल्टिप्लाई करेंगे इस से जो इसके डैनोमेटर से LCM को डिवाइड करने के बाद आएगा तो 22 से 110 को डिवाइड करेंगे तो हमें 5 मिलेगा अब देखेंगे आप फिर से बोटमा से अप्लाई करें करेंगे पहले मल्टिप्लाई करेंगे यहां पर मल्टिप्लाई होगी और इन दोनों की मल्टिप्लाई होगी जो मल्टिप्लाई करेंगे तो हमें मिलेगा माइनस 114 प्लस माइनस 65 और अपोन 110 अब दोनों नेगेटिव इंटीजर हैं फिर से एड हो जाएंगे तो हमें मिल क्या थी माइनस सेवन अपोन 11 प्लस और अब यहां बाद के दो जो रेशन लंबर थे उनको ब्रैकेट में रखा हुआ पहले हम इन दोनों को एड़ करेंगे तो अब यहां फिर से वही आपका निगेटिव आपका डैनुमनेटर है इसको पोजिटिव बनाने के लिए माइनस उनसे उपर नीचे आप मल्टिप्लाइ करेंगे तो आपका जो डैनुमनेटर है वह पोजिटिव हो जाएगा और नुमरेटर आपका निगेटिव हो जाएगा अब दो रेशन लंबर की एडिशन है आपकी दोनों रेशन लंबर की एडिशन करने के लिए फिर से आप माइनस 13 के मल्टिप्लाइ आप करेंगे 22 5 जा 110 5 से अब आप इसको ब्रैकिट को सिंप्लिफाइ करेंगे अभी माइनस 7 अपों 11 आपका ऐसे ही रहेगा अब यहाँ पर क्या होगा मल्टिप्लाइ होगी मल्टिप्लाइ करने के बाद आपको क्या मिलेगा माइनस 44 एंड प्ल फिर से वही प्रोसेस इस्तमाल करनी है हमने डैनोमेटर का ऐसे हम लेंगे ओपर यहाँ इने सिंप्लिफाइ करेंगे मल्टिप्लाइ करेंगे माइनस 70 प्लस माइनस 109 अपों 110 आपको मिलेगा फिर से वही दो निकेटिव इंटीजर है एड हो रहे हैं तो दोनों is equal to right hand side जो left hand side हमने solve की थी वही आपके किसके equal आई right hand side के तो हम कह सकते हैं therefore minus 7 upon 11 plus 2 upon minus 5 plus minus 13 upon 22 will be equal to minus 7 upon 11 plus 2 upon minus 5 plus minus 13 upon 22 इस थरह से हम कह सकते हैं यह property हमारी verify हो गई है अभी इसके जो another parts है उसमें भी आपको यही काम करना है पहले left hand side लेनी है उसको solve करेंगे फिर right hand side को लेंगे उसको solve करेंगे यदि वो दोनों बराबर आ जाती है तो आप लिख देंगे therefore the property is verified और अगर equal नहीं आती है तो आप लिखेंगे यहाँ not verified तो hope now you are able to verify the property जब आसानी से आप properties को verify कर सकते हैं आगे next वीडियो में हम next topic पर बात करेंगे करेंगे